मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
आज आसमान में बरसेगी आफत की बारिश। बाराबंकी, चित्रकूट समेत यूपी के 38 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। आपको बता दें, इस बार मानसून का सीजन कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ गया है। कई राज्यों में भारी बारिश का सिलसिला जारी है। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में हो रही बारिश ने लोगों को गर्मी से राहत दी है। मौसम विभाग ने देश के अलग अलग राज्यों में आज भी भारी बारिश का अनुमान जताया है। यूपी के कई हिस्सों में हुई बारिश ने मौसम को सुहाना कर दिया है। बारिश की वजह से राजधानी लखनऊ और दिल्ली एनसीआर का मौसम काफ़ी खुशनुमा हो गया है। नोएडा में अचानक से आसमान में काले बादल छा गए और बारिश होने लगी है। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक प्रदेश के अधिकतर जिलों में बारिश और बादल गरजने के साथ ही बिजली गिरने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की माने तो 12 सितंबर को 38 जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है, जिसमें कई राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश होने के आसार जताए गए हैं। बुधवार को सीतापुर, हरदोई, कन्नौज, लखीमपुर खीरी, कानपुर देहात, कानपुर नगर, उन्नाव, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस और कासगंज में बहुत भारी बारिश होने की आशंका है। साथ ही फिरोजाबाद, जालौन, हमीरपुर, एटा, आगरा, महोबा, झांसी, ललितपुर और आसपास के इलाकों में भारी से बहुत भारी बारिश, जबकि कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, बांदा, चित्रकूट, प्रतापगढ़, कुशीनगर, महाराजगंज, इटावा, सिद्धार्थनगर, फर्रुखाबाद, लखनऊ, बाराबंकी, मैनपुरी, औरैया, शाहजहांपुर, बदायूं, बरेली, पीलीभीत और आसपास के इलाकों में भारी बारिश के साथ आकाशीय बिजली की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों में प्रदेश के अधिकांश हिस्सों के लिए गरज चमक के साथ आंधी पानी की संभावना जताई है। पश्चिमी मध्य और उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र के असर से यूपी के मौसम में बदलाव संभावित है। दिल्ली, नोएडा में काले बादल छाए रहे। मौसम विभाग ने तेरह सितंबर तक के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं नमी में पूरे दिन ठंडक भरी ताजगी महसूस की गई है। बारिश की वजह से प्रदूषण के स्तर में भी कुछ सुधार देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग आईएमडी ने पहले ही नौ और दस सितंबर के दौरान दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में बारिश की भविष्यवाणी जारी की है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार यह बारिश मानसून की आखिरी बारिशों में से एक होगी। पश्चिमी विक्षोभ और दक्षिणी पश्चिमी हवाओं के कारण बारिश की संभावना बनी हुई है, जिससे दिल्ली एनसीआर में मध्यम से हल्की बारिश होगी। बारिश ने जहां लोगों को गर्मी से राहत दी है, वहीं कुछ इलाकों में जलभराव की स्थिति भी उत्पन्न हो रही है। दिल्ली के आईटीआई, लखीमपुर खीरी, लक्ष्मी नगर, रोहिणी, नोएडा और गुड़गांव के कुछ निचले इलाकों में पानी भर गया है, जिससे लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा परेशानी सुबह ऑफिस जाने वाले लोगों और स्कूली बच्चों को हुई है। वहीं सड़कों पर ट्रैफिक धीमा हो गया है। राजस्थान में मानसून की बारिश अभी भी अपने पूरे शबब में है। मौसम विभाग का नया प्रिडिक्शन है कि बंगाल की खाड़ी में बना डिप्रेशन आज उत्तरी छत्तीसगढ़ के ऊपर पहुंच चुका है।
उसके पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पश्चिमी दिशा की आगे और बढ़ने की संभावना है। आसाम तक कमज़ोर होकर बैलमार्क लो प्रेशर बनने की संभावना है। उक्त प्रभाव से पूर्वी राजस्थान के अनेक भागों में आगामी चार पाँच दिन तक मानसून सक्रिय रहेगा। भरतपुर, जयपुर, कोटा, अजमेर, उदयपुर संभाग के अनेक भागों में मेघ गर्जन के साथ बारिश होने व कहीं कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। पूर्वी राजस्थान में 12 सितंबर से भारी बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होने तथा कोटा, भरतपुर, उदयपुर व जयपुर संभाग में कहीं कहीं भारी व कहीं कहीं अति भारी बारिश की संभावना है। तेरह सितंबर को होने की प्रबल संभावना ज़्यादा जताई जा रही है। प्रदेश में सितंबर माह में मेघ सावन जैसे बरस रहे हैं। वहीं अगले तीन चार दिनों तक प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी इलाकों में जिलों में कहीं कहीं भारी या अति भारी वर्षा होने का अलर्ट जारी किया गया है। जोधपुर, कोटा, उदयपुर और अजमेर संभाग में अगले 24 घंटों में कहीं कहीं भारी बारिश से अति भारी बारिश होने की संभावना है। जोधपुर ज़िले में पिछले 24 घंटों में हुई मूसलाधार से बारिश होने से जनजीवन प्रभावित हुआ है। वहीं परिवहन सेवाएँ भी प्रभावित हो रही हैं।